सिख कैदियों की रिहाई के लिए मार्च, झड़प में दर्जनों ज़ख्मी। एनबीटी न्यूज। चंडीगढ़देश की जेलों में बंद सिखों की रिहाई की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे संगठनों ने बुधवार को चंडीगढ़ के लिए मार्च किया। पंजाब के मुख्यमंत्री के आवास की तरफ मार्च करते हुए आंदोलनकारियों को चंडीगढ़ पुलिस ने रोका तो झड़प हो गई। पुलिस ने जमकर लाठीचार्ज किया। दोनों तरफ से हुई हिंसा में एक दर्जन से अधिक पुलिस कर्मचारी और दर्जनों आंदोलनकारी घायल हो गए। ये पूरा घटनाक्रम पंजाब चंडीगढ़ की सीमा पर हुआ। कौमी इंसाफ मोर्चा के बैनर तले कई सिख संगठन जेलों में बंद सिखों की चंडीगढ़ में की ओर कूच रिहाई की मांग को लेकर पिछले एक महीने से मान के घर के आगे पाठ करके अरदास करेंगे। कौमी इंसाफ मोर्चा के लोगों ने जैसे ही मोहाली से चंडीगढ़ की तरफ कृच किया तो चंडीगढ़ पुलिस ने बैरीकेडिंग करके उन्हें रोक लिया। आंदोलनकारियों ने बैरिकेड तोड़ने का प्रयास किया तो पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। इससे सिख समुदाय के लोग भड़क गए और पथराव शुरू कर दिया। पुलिस ने बचाव करते हुए लाठीचार्ज शुरू कर दिया। हंगामा इतना बढ़ा कि प्रदर्शनकारियों ने कई वाहन तोड़ दिए और कुछ वाहनों को आग लगाने का भी प्रयास किया। कई घंटे तक चले इस हंगामे के बाद चंडीगढ़ और मोहाली पुलिस के आला अधिकारी अतिरिक्त पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे। इसके बाद आंदोलनकारियों को हिरासत में लिया गया। करीब चार घंटे के बाद मामला शांत हुआ। चंडीगढ़ में हुई इस झड़प के दौरान पुलिस की गाड़ी पर हमला हुआ। चंडीगढ़ की सीमा पर धरना दे रहे हैं। मोर्चे के नेताओं ने बुधवार को चंडीगढ़ मार्च का ऐलान किया था। संगठनों का दावा था कि वह अरदास करते हुए चंडीगढ़ जाएंगे और मुख्यमंत्री भगवंत।